दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को आठ ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जो कि यहाँ पे धमाकेदार स्टॉक स्प्लिट एंड डिविडेंड देने वाले हैं। एंड आज की इस वीडियो के अंदर इन्हीं आठ स्टॉक्स की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा क्या क्या चीज़ें अनाउंस करने वाले हैं, किस किस वैल्यूज से अनाउंस करने वाले हैं, साथ ही साथ में बताऊंगा इनका करंट स्टॉक प्राइस क्या चल रहा है एंड इसके साथ ये भी बताऊंगा अगर कंपनी ने ex Dates अनाउंस कर दी हैं तो वो क्या रहने वाली है। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पर भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों, अभी के भी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बताता हूं आपको कौन से हैं आठ स्टॉक्स जो कि आने वाले टाइम में धमाकेदार स्टॉक स्प्लिट एंड डिविडेंड देने वाले हैं। चलिए दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है राधिका ज्वेलटेक लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस one hundred fifty five rupees के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक स्प्लिट अनाउंस किया वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका एक स्टॉक टोटल पांच स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड स्टॉक स्प्लिट को देने की जो एक्स डेट है वो अभी तक अपकमिंग में है, तो कंपनी की तरफ से जैसी कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट आता है एक्स डेट को लेके, मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 92 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे कुछ अनाउंसमेंट नहीं किया है, बट कंपनी को रिसेंटली काफी बड़ा ऑर्डर मिला है एंड ये जो ऑर्डर वैल्यू है 4300 करोड़ का ऑर्डर मिला है कंपनी को इंडियन आर्मी की तरफ से। तो इस वजह से स्टॉक के अंदर में हमें रैली देखने को मिल सकती है, तो इसलिए आप इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख सकते हो। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है जीएम ब्रूवरीज लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 544 रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है सिक्स्थ ऑफ अप्रैल को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो डिविडेंड को लेकर रहने वाला है। आप इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख सकते हो, because अगर कंपनी ने काफी अच्छी वैल्यू से यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया तो डेफिनेटली इस स्टॉक में हमें शानदार रैली देखने को मिल जाएगी। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है वेदांता लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 270 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है एंड कंपनी ने ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च यानी कि आज के दिन बोर्ड मीटिंग रखी है एंड शाम तक कंपनी का डिविडेंड अनाउंसमेंट आ जाएगा, उसके ऊपर मैं एक और वीडियो बना के आप लोगों को शेयर कर दूंगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है धामपुर शुगर। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Dhampur sugar mills limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 206 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है थर्ड ऑफ अप्रैल को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो डिविडेंड को लेकर रहने वाला है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है नेस्ले इंडिया लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 18,890 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड के लिए बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल को एंड कंपनी ने ऑलरेडी डिविडेंड देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस कर दी है। एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट यहाँ पे ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अप्रैल की रहने वाली है। अब देखना यह है कि कंपनी यहाँ पे ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल को किस वैल्यू से डिविडेंड अनाउंस करती है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है एडलवेस फाइनेंशियल सर्विसेज। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस फिफ्टी रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है थर्टीएथ ऑफ मार्च को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो डिविडेंड को लेकर रहने वाला है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है ब्लू स्टार लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस one thousand four hundred and रुपीज़ के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है फोर्थ ऑफ मे को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो भी dividend को लेकर रहने वाला है। अब इसकी बोर्ड मीटिंग में काफी ज्यादा टाइम है तो कुछ टाइम के लिए आप इस स्टॉक को इग्नोर कर सकते हो। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना यही आठ स्टॉक्स हैं जो कि आने वाले टाइम में धमाकेदार स्टॉक स्प्लिट एंड dividend देने जा रहे हैं। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा because Finomedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.